हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे एक और वीडियो में स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं साउथ के टॉप सिक्स ऐसे Psycho Thriller सस्पेंस मूवीज। दोस्तों वैसे तो साउथ फिल्म इंडस्ट्री में बहुत से ऐसी फिल्में हैं, सस्पेंस Thriller Psycho वाली बहुत सी फिल्में, ऐसी फिल्में जो आपको एंड तक एंगेज करके रखेगी, आपको कुर्सी से उठने नहीं देगी। तो उसी फिल्मों के समुद्र में से आपके लिए कुछ छः ऐसी Psycho Thriller movies लेकर आया हूँ मैं, जो आपको देखने में भी मजा आएगा और आपका टाइम भी अच्छा खासा पास हो जाएगा। और अगर आप psycho thriller suspense horror movies के अगर फैन हो तो ये चैनल, ये वीडियो आपके लिए ही है। तो चलिए दोस्तों, बिल्कुल भी देरी नहीं करते और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। काउंटडाउन नंबर छः पे आती है साल 2018 में रिलीज हुई फिल्म सुब्रमण्यमपुरम, जो कि एक Psycho Thriller मूवी है, जिसकी आईएमडीबी की रेटिंग है 5.5 और इसकी स्टारकास्ट में आपको नजर आएंगे सुमंत, ईशा रेब्बा और भद्रम। फिल्म की स्टोरी में एक गांव दिखाया गया है जिसका नाम है सुब्रमण्यमपुरम, जहां के लोग एक एक करके सुसाइड कर रहे होते हैं। जब वो सुसाइड कर रहे होते हैं तब उन्हें एक मोर दिखाई देता है। जैसे ही उन्हें मोर दिखाई देता है वैसे ही वो सुसाइड कर लेते हैं। लेकिन वो मोर जो है वो अपने आप नहीं बल्कि एक Psycho किलर के जरिए दिखाया जाता है। Psycho किलर उन्हें मोर दिखाकर उन्हें मार रहा होता है। तो वो Psycho किलर ऐसा क्यों कर रहा है, वो कैसे मोर दिखाकर लोगों को मारता है, यही फिल्म की आगे की कहानी है। तो ऐसे में इस फिल्म का हीरो जिसका नाम होता है कार्तिक, जो कि एक नास्तिक होता है। गांव वालों का कहना होता है कि ये किसी प्रकोप की वजह से हो रहा है, लेकिन कार्तिक कहता है कि ये किसी प्रकोप की वजह से नहीं बल्कि ये किसी इंसान का काम है, कोई इंसान ही है जो लोगों को मार रहा है। तो ऐसे में कार्तिक जो है इन सारी सच्चाई गांव वालों के सामने कैसे लाता है, कैसे उस वो मर्डरर को, वो Psycho को पकड़ता है, यही फिल्म की आगे की कहानी है। अगर आप Psycho Thriller सस्पेंस मूवीज़ के शौकीन हो तो ये आपके लिए एक मास्टरपीस मूवी है। ये फिल्म पहले यूट्यूब पे हिंदी में अवेलेबल थी, लेकिन अभी इसकी लिंक को हटाया गया है। ये फिल्म आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। इस फिल्म की स्टोरी आपको एंड तक एंगेज करके रखेगी, इस फिल्म को ज़रूर देखना। काउंटडाउन नंबर पाँच पे आती है साल 2017 की Psychological Thriller फिल्म उरु, जिसे हिंदी में उरु द ट्रैप नाम से डब किया गया है, जिसकी आईएमडीबी रेटिंग है 5.9 और इसकी स्टारकास्ट में आपको नजर आएंगे धनसिका, माइम गोपी और जया बालन। फिल्म की शुरुआत में हमें एक बुक राइटर को दिखाया गया है जिसका नाम जीवन होता है, जिसकी बुक को लोग शुरुआती दौर में बहुत पसंद करते थे, लेकिन धीरे-धीरे उसके बुक के कंटेंट इतने कुछ खास ना होने की वजह से लोग उसके बुक को पढ़ना छोड़ देते हैं। उसके बुक से लोगों का इंटरेस्ट जो है वो कम हो जाता है। तो ऐसे में जीवन जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, उसे एक अच्छे कंटेंट की, अच्छे स्टोरी की ज़रूरत होती है। तो ऐसे में उसे पता चलता है कि एक Psycho किलर है जो लोगों को बारी-बारी से मार रहा है। तो अब जीवन उसी Psycho किलर के ऊपर बुक लिखने के लिए एक जंगल में जाता है, जहाँ पे उसके दोस्त का एक गेस्ट हाउस होता है। वो उसी गेस्ट हाउस में रुकता है, लेकिन धीरे-धीरे उसी गेस्ट हाउस में उसके साथ एक अजीबोगरीब घटनाएं होना शुरू हो जाती है और एक दिन उसका सामना हो जाता है Psycho किलर के साथ। जी हाँ, Psycho किलर उस गेस्ट हाउस में आकर जीवन को मारने की कोशिश करने लगता है। तो ऐसे में जीवन जो है वो Psycho किलर से अपने आप को कैसे बचाता है और वो Psycho किलर को मार पाता है या नहीं, यही फिल्म की आगे की कहानी है। फिल्म में काफ़ी थ्रिल है, काफ़ी डर है, क्योंकि जिस तरीके से Psycho किलर आता है वो देखने के बाद दोस्तों आपकी आंखें जो है वो अपने आप बंद हो जाती है, वो वहाँ का सीन आप देखना पसंद नहीं करते हो। बहुत ही ज़बरदस्त फिल्म है दोस्तों। इस फिल्म की लिंक दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। ये फिल्म आपको यूट्यूब पे अवेलेबल है, आप वहां पे जाकर इस फिल्म को देख सकते हो। काउंटडाउन नंबर चार पे थे साल 2020 की एक साइकोलॉजिकल Thriller फिल्म जिसका नाम है Psycho, जो आपको नेटफ्लिक्स पे अवेलेबल मिलेगी इंग्लिश सबटाइटल के साथ। इस फिल्म को आईएमडीबी की ओर से 6.3 की रेटिंग मिली है। इसकी स्टारकास्ट में आपको नजर आएंगे विद्यानिधि, आदित्य राव हैदरी और नित्या मेनन। फिल्म में एक Psycho किलर दिखाया गया है जो दहनी नाम की एक लड़की को किडनैप करता है। दहनी का एक बॉयफ्रेंड होता है जो कि ब्लाइंड होता है, जो कि अंधा होता है, लेकिन फिर भी वो अपने गर्लफ्रेंड को बचाने के लिए उस Psycho किलर का पता लगाने की कोशिश में लग जाता है। वो Psycho किलर इतना खतरनाक होता है, उसने इससे पहले भी बहुत से लोगों को किडनैप करके बड़ी बेरहमी से मारा होता है। अब इसमें वो Psycho किलर का क्या मकसद है, वो लोगों को किडनैप करके उन्हें क्यों मारता है, वो भी बड़ी बेरहमी से क्यों मारता है, यही फिल्म की आगे की कहानी है। तो ऐसे में दहिनी का ब्लाइंड बॉयफ्रेंड उसे वहां से बचा पाता है या नहीं, यही फिल्म की आगे की कहानी है। फिल्म का प्लॉट काफ़ी ज़बरदस्त है और ये भी फिल्म सस्पेंस Thriller Psycho में मास्टरपीस है। ये फिल्म अभी तक हिंदी में अवेलेबल नहीं है और यूट्यूब पे भी ये फिल्म नहीं है। ये फिल्म आपको देखनी है तो नेटफ्लिक्स पे जाना पड़ेगा और वहाँ पे आपको इंग्लिश सबटाइटल के साथ इस फिल्म को देखना पड़ेगा। फिल्म की स्टोरी काफ़ी अच्छी है, आपको ये फिल्म ऐसे भी देखोगे तो भी समझ में आ जाएगा, अगर आप नीचे के सबटाइटल पढ़ोगे तो भी आपको ये फिल्म समझ में आ जाएगी। बहुत ही बेहतरीन फिल्म है, ये फिल्म भी आप ज़रूर देखना। काउंटडाउन नंबर तीन पे आती है साल 2012 में रिलीज हुई फिल्म थीवरम, जिसकी आईएमडीबी की रेटिंग है 6.5। इसकी स्टारकास्ट में आपको नजर आएंगे दुलकर सलमान, श्रीनिवासन और विजय फोर्ट। फिल्म की स्टोरी में दुलकर सलमान यानी कि हर्षवर्धन एक ऑटो ड्राइवर को किडनैप करता है और उसे बड़ी बेरहमी से मौत के घाट उतार देता है, यानी कि इस तरीके से कि उसके बॉडी के छोटे-छोटे टुकड़े कर देता है। वो उसे इतनी बेरहमी से क्यों मारता है और उसका क्या मकसद होता है, ये पता लगाना चाहते हो तो आपको ये फिल्म देखनी होगी। इस फिल्म का हीरो ही इस फिल्म का Psycho किलर है। फिल्म का मिस्ट्री प्लॉट काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इस फिल्म को बिल्कुल भी मिस मत करना, इस फिल्म को एक बार तो ज़रूर देखना। फिल्म में आपको दुलकर सलमान की जो एक्टिंग देखने मिलेगी वो काफ़ी बेहतर है, उस एक्टिंग के लिए तो आपको ये फिल्म देखनी ज़रूरी है। एक फिल्म का हीरो ही फिल्म का विलन क्यों है, ये आपको फिल्म के एंडिंग में पता चलेगा। ये फिल्म यूट्यूब पे अवेलेबल है, इसकी लिंक दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप वहाँ पे जाके इस फिल्म को देख सकते हो। अब काउंटडाउन नंबर दो पे आते हैं साल 2017 में रिलीज हुई फिल्म स्पाइडर, जिसके आईएमडीबी की ओर से 6.6 की रेटिंग है। इसके स्टारकास्ट में आपको नजर आएंगे महेश बाबू, रकुलप्रीत सिंह। दोस्तों इस फिल्म के स्टारकास्ट में है महेश बाबू, जो कि साउथ के बहुत ही बड़े सुपरस्टार है और मैं डैम श्योर हूँ कि आपने ये फिल्म जरूर देखी होगी, क्योंकि Psycho Thriller की फिल्मों की लिस्ट में ये एक मास्टरपीस वाली फिल्म है और महेश बाबू जैसा बहुत ही बड़ा स्टार हो तो ये फिल्म तो आप लोगों ने इससे पहले देखी ही होगी। अगर ये फिल्म आपने नहीं देखी है तो ये फिल्म ज़रूर देखना। इस फिल्म की स्टोरी मैं आपको आगे बताता हूँ। इस फिल्म में महेश बाबू एक पुलिस ऑफिसर का रोल प्ले कर रहे हैं, जो कि लोगों के फ़ोन को टैप करके वो फ़ोन कॉल सुनते हैं। वो लोगों के इसलिए फ़ोन कॉल सुनते हैं ताकि कोई अगर मुसीबत में हो तो उसे बचाया जा सके। ऐसे में वो एक दिन एक लड़की का फ़ोन कॉल सुनते हैं और उसी लड़की का दूसरे दिन मर्डर हो जाता है। सिर्फ एक लड़की का नहीं बल्कि ऐसे बहुत से मर्डर हो जाते हैं, जिससे पता चलता है कि ये किसी Psycho किलर का काम है।
और ये केस भी महेश बाबू के अंडर में आ जाता है। तो ऐसे में महेश बाबू उस Psycho किलर को पकड़ते हैं या नहीं, और उस Psycho किलर का एंडिंग में जो कि सबसे बड़ा मकसद होता है वो आपको देखना बहुत ही ज़रूरी है। जहाँ से आपको पता चलता है कि Psycho किलर इतने सारे मर्डर क्यों कर रहा होता है, ये आपको मूवी के एंडिंग में पता चलता है। दोस्तों इस फिल्म में महेश बाबू है तो इस फिल्म की स्टोरी आपको आगे बताने की ज़रूरत नहीं है। इतना बड़ा स्टार है तो फिल्म की स्टोरी भी वैसे ही होगी। महेश बाबू जिस तरीके से आइडिया लगाते हैं, जिस तरीके से प्लान करते हैं इस Psycho किलर को पकड़ने के लिए, वो बहुत ही बेहतरीन है। कहीं ना कहीं ये फिल्म देखते वक्त आपको भी सोचना पड़ सकता है। बहुत ही इंटरेस्टिंग फिल्म है दोस्तों, ये फिल्म आपको जरूर देखनी चाहिए। ये फिल्म भी दोस्तों इससे पहले यूट्यूब पे अवेलेबल थी, लेकिन अभी उसके लिंक को वहां से हटाया गया है। इलीगल कंटेंट की वजह से इस फिल्म को हटाया जाता है, लेकिन फिर भी ये फिल्म आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। काउंटडाउन नंबर वन पे आती है साल 2015 की मिस्ट्री Thriller फिल्म रंगीतरंगा, जिसको हिंदी में भी सेम नाम से डब किया गया है। इसकी आईएमडीबी की रेटिंग है 8.3 और इसके स्टारकास्ट में आपको नजर आएंगे अनूप भंडारी और साई कुमारी। फिल्म में गौतम और उसकी वाइफ एक गांव में रहने के लिए आते हैं और यहाँ आते ही उनके साथ अजीबोगरीब घटनाएं होना स्टार्ट होती है। गौतम के साथ होने वाले इस अजीबोगरीब घटना के पीछे किसका हाथ है, इसके पीछे क्या राज है, वो जानने की कोशिश में वो लग जाता है। दोस्तों यहाँ पे इस फिल्म की स्टोरी के बारे में मैं अगर आपको ज़रा भी बता दूंगा तो ये पूरी तरह से स्पॉइलर हो जाएगा और आपको फिल्म देखने का ज़रा भी मज़ा नहीं आएगा। ये फिल्म भी पूरी तरह से Thriller और सस्पेंस से भरी हुई फिल्म है। इस फिल्म में भी एक Psycho किलर दिखाया गया है जो गौतम की वाइफ को किडनैप करता है, लेकिन उसके पीछे भी दोस्तों एक Thriller ऐसा राज है जो आपको फिल्म के एंडिंग में पता चलेगा। बहुत ही बेहतरीन फिल्म है ये फिल्म भी एक मास्टर फिल्म है, ये भी फिल्म आपको देखनी बहुत ही ज़रूरी है। ये फिल्म दोस्तों आपको यूट्यूब पे मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में मैं उस फिल्म की लिंक दे रहा हूँ, आप जाके वहाँ पे ये फिल्म को देख सकते हैं। तो ये थी साउथ की छह ऐसी सस्पेंस Thriller मूवीज। मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ कि इन फिल्मों की स्टोरी आपको एंड तक आपको जगह से उठने नहीं देगी। अगर आप दिमाग लगाना चाहते हो, कोई फिल्म देखते वक्त आपको सोचना पड़े कि भाई ये क्या हो गया, ये सीन कैसा है, ये सीन यहाँ पे कैसे आ गया, ये ऐसा क्यों हो गया, ऐसे अगर दिमाग लगाने वाली फिल्में अगर आप चाहते हो तो ये वही फिल्में हैं, आप इन फिल्मों को देख सकते हो। ये फिल्में आपको यूट्यूब पे अवेलेबल है, आप वहाँ पे जाके इन फिल्मों को देख सकते हो। इन फिल्मों की लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी, आप वहाँ पे जाके ये फिल्में देख सकते हो। तो चलिए दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
Enterprise.